Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, जैसे कि हमने आपको पार्ट वन इसका करा रखा है, पार्ट वन, और ये पार्ट टू है बेटा। आपको पता है कि हमने बीएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए, बीएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले जो भी छात्र हैं उनके लिए हम केमिस्ट्री का ये पेपर लेके आए। केमिस्ट्री के MCQ क्वेश्चन है, मतलब कि बहुविकल्पीय, जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बोलते हैं। और इसके यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम पर इसके पीडीएफ का लिंक दे रखा है, जाके डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। और सभी दोस्तों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब चैनल को, आपकी लाइफ बदल जाएगी। यहां बात करने वाले हैं पार्ट टू में हम यूनिट नंबर फोर को देखेंगे और यूनिट फाइव को और यूनिट सिक्स को। हम तीन यूनिट यहां देखने वाले हैं, ठीक है। हम यहां तीन यूनिट देखने वाले हैं। उसके बाद में सेवन और, और एट को हम इसकी पार्ट थर्ड वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है और सभी दोस्तों ने कहना चाहेंगे कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम दो हज़ार बाईस में, यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा और आप हमारे नोट्स को भी डाउनलोड कर पाएंगे। देखो, आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, सभी के लिए हम इंपोर्टेंट क्वेश्चन देते हैं और MCQ क्वेश्चन भी देते हैं, आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहां देखो पहला क्वेश्चन है, sp3 हाइब्रिडाइजेशन नहीं है, मतलब कि sp3 संकरण कौन सी में नहीं है। ऑप्शन दे रखे हैं इसमें NH3 में, H2O में, C6H H6 में या CH4 में। आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे क्या रहने वाला है। तो आप कहेंगे C6H6 में क्या है बेटा, इसमें sp3 संकरण नहीं है, option number C is right है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आप देख सकते हो, CH2 double bond CH2 single bond CH, sorry CH single bond CH double bond CH और single bond C triple bond CH में जो आप देख रहे हैं पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड है, कितने पाई बॉन्ड है, वन टू थ्री फोर, कितने पाई बॉन्ड है आपको बनाना है। सभी लोग बताएंगे कितने पाई बॉन्ड है, तो सभी का आंसर आएगा फोर पाई बॉन्ड है बेटा, इसमें फोर पाई बॉन्ड है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, मैं देखो यहां गया है, सारे क्वेश्चन के आंसर राइट देना है, सभी लोग ऑप्शन लगा के देखो आपके कितने राइट सही जा रहे हैं, ठीक है, कितने सही जा रहे हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है, रट लेना इन क्वेश्चनों को एग्जाम के लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है। फर्स्ट बीएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर के chemistry, fundamentals of chemistry most important. यहां देखो यहां कह रहा है मीथेन का आकार कैसा होता है, साइज ऑफ मीथेन is, बताओ मीथेन का आकार कैसा होता है, टेट्राहाइड्रल, जिसे भी दिया है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो एल्केनो में कोण होता है, एल्केनो में जो कोण होता है वो कितने अंश को होता है बताना है, 109 अंश 28 मिनट, जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम प्रभाव उत्पन्न करने वाला समूह है, एम प्रभाव, एम प्रभाव जो है, एम इफेक्ट जो एरिया कह सकते हैं, जो समूह कौन सा है वो बताना है, सभी लोग बताएंगे। तो आप सभी का आंसर आएगा NO2 minus के, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में, निम्न से कौन इलेक्ट्रोफिल है, निम्न में कौन इलेक्ट्रोफिल है आपको बताना है।
इलेक्ट्रोफिल कौन है बेटा? तो सभी का आंसर आएगा BCl3, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुष्क बर्फ, बेटा शुष्क बर्फ कौन सा है? सभी लोग बताएंगे शुष्क बर्फ का फार्मूला कौन सा होता है? तो आप कहोगे CO2 को शुष्क बर्फ बोलते हैं, CO2 को। ऑप्शन नंबर ए वाला जितने भी है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहां, वुड्स अभिकर्मक कौन सा है बेटा? वुड्स अभिकर्मक बताना है, तो सभी का आंसर आएगा बेटा option number A, R single bond X या फिर Na लगा सकते हैं एक्स के ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। यहां है देखो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, बहुत ज्यादा ग्रिग्नार्ड जो अभिकर्मक है सबसे ज्यादा रिजल्ट पूछा जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये पूछ बताना। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक कौन सा होगा? जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर ए, देखो R M G X, option number जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा, परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है देखो मेथेन के समरूपण की संख्या कितनी होती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मेथेन के समरूपण की संख्या कितनी होती है? सभी लोग बताएंगे मेथेन के समरूपण की संख्या कितनी होती है? मेथेन के समरूपण की संख्या कितनी होती है? <clears throat> इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, मेथेन के समरूपण की संख्या कितनी होती है? बिल्कुल ठीक बेटा, जिसने भी दिया है ना टू, बिल्कुल राइट है बेटा, टू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। मैं कह रहा है कौन इलेक्ट्रोफिल नहीं है, कौन इलेक्ट्रोफिल नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आप कहेंगे NH3 इलेक्ट्रोफिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, कौन न्यूक्लियोफिलिक नहीं है? तो आप सभी का आंसर आएगा R N H three, R N H two होगा बेटा। हाँ, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जिसने भी दिया देखो इस क्वेश्चन को प्रोटोन, देखो यहां कर रहा है प्रोटॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आप कहोगे कोई नहीं, जीरो, मतलब कितना होता है बेटा जीरो, कोई नहीं होता है प्रोटॉन में। इलेक्ट्रॉनों की बात करें प्रोटॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं कभी पूछ लेता है, तो आप जीरो का आंसर लगाएंगे, कोई भी नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इस प्रकार से आएगा कि कार्बन के एक पी कक्षक में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? पी में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? एक कक्ष की बात की जा रही है, पी है और इसका एक कक्ष में दो ही तो रह सकते हैं, वैसे तीन कक्ष होते हैं लेकिन एक कक्ष की बात की जा रही है, एक कक्ष में कितने रह सकते हैं, तो बेटा दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्बन की चतुर्फलकीय संरचना को किसने बताया था? कार्बन की जो चतुर्फलकीय संरचना होगी ये किसने बताया था? बेंट हॉफ ने बताया था, ठीक है, लीवल ने बताया था, ये ऑप्शन नंबर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बंध दूरी किसे कहते हैं, जिसे बॉन्ड दूरी कह सकते हैं या फिर बॉन्ड दूरी, हाँ किसे कहते हैं? तो बेटा दो, यहां पर देखो दो परमाणु के नाभिक के केंद्र की बीच की दूरी बॉन्ड दूरी कहलाती है। याद रखना, दो परमाणु हैं, उनके नाभिक के दो, मान लो एक परमाणु ये है, एक परमाणु ये है, इनके नाभिक अंदर है और इनकी ये बीच की जो दूरी देख रहे हैं इसी को हम बॉन्ड दूरी कहते हैं, इसको हम बॉन्ड दूरी कहते हैं, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है सी, देखो सिंगल बॉन्ड, देखो C single bond C, C single bond double bond, C double bond C और सी ट्रिपल बॉन्ड में जो बंद बंद दूरी होगी, बॉन्ड दूरी होगी, वो कितनी होगी आपसे पूछा गया है। तो इसे कभी पूछ ले, कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन में 1.5 1.54 एगस्ट्रॉन होती है, डबल बॉन्ड में 1.34 एगस्ट्रॉन होती है और ट्रिपल बॉन्ड में 1.20 एगस्ट्रॉन होती है। इस बात को याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है। यहां बोला गया है देखो sp, sp2, sp3 संकरण की बढ़ती हुई ऊर्जा क्रम का क्या होगा, तो आपको देखना sp1 में ज्यादा होगी ऊर्जा, sp2 से ज्यादा होगी sp1 में, sp3 से और sp2 से ज्यादा होगी sp2 में, आ, ए, देखो sp3 से ज्यादा होगी sp2 में और sp2 से ज्यादा होगी sp में, ठीक है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर क्या है, बढ़ता हुआ क्रम क्या होगा बेटा, ये है, ठीक है, ये है बेटा, ये तो बढ़ता हुआ क्रम थोड़ी है, बढ़ती हुई क्रम में क्या होगा, बढ़ती हुआ क्रम बेटा यही है, ठीक है, बढ़ कौन सा रहा है, एसपी से, एसपी सबसे बड़ा होगा, उसके बाद sp3 छोटा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो NH4+ में किस प्रकार का बॉन्ड पाया जाता है, तो sp4 minus वो प्लस आप देख रहे हैं पॉजिटिव वाला इसमें, तो इसमें जो बॉन्ड पाया जाता है वो कौन सा पाया जाता है, तो आप कहेंगे सह सहसंयोजक जो बॉन्ड होता है, सहसंबंध बॉन्ड जिसे कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं, ये पाया जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, इसको आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है देखो CH4 में <coughs> संकरण एवं बंध कोण होता है, तो कौन सा संकरण होगा CH4 में, तो आप कहोगे इसमें sp3 संकरण होता है और इसमें जो कोण होता है वो 108 अंश 28 मिनट का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि हाइपर जो कंजुगेशन होता है बहुत ज्यादा पूछा जाता है, हाइपर कंजुगेशन किस बॉन्ड का स्थानांतरण करता है, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ये, इंपोर्टेंट है। हाइपर कंजुगेशन किस बॉन्ड का स्थानांतरण करता है, तो आप कहोगे पाई बॉन्ड का स्थानांतरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुक्त मूलक की प्रकृति होती है, मुक्त मूलक की जो प्रकृति होती है वो अनुचुंबकीय होती है, ऑप्शन नंबर क्या होगा, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईसवां क्वेश्चन देखेंगे, कार्बनायन की संख्या बताइए, तो कार्बनायन की संख्या एक है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेंजीन में कितनी अनुनादी संरचनाएं हैं बताइए, तो आप कहोगे छह अनुनादी संरचनाएं होती हैं बेंजीन में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ठीक है। अब पांचवी हम यूनिट में देखते हैं, पांचवी यूनिट में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। बाकी हम ये एक बुक के क्वेश्चन है, बाकी अलग से बुक के भी क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराएंगे, जो आपके कोई भी क्वेश्चन छूटे ना और अच्छे नंबर से आप पास हो।
यहां बोला गया है देखो एसिटिलीन एसिड है, एसिटिलीन एसिड कौन सी है सभी लोग बताएंगे, एसिटिलीन एसिड है सभी लोग बताएंगे। तो आपको एसिटिलीन एसिड का सूत्र होता है वो होता है C H three C W H, option number क्या है बी परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है देखो फार्मिक अम्ल का सूत्र क्या होता है। फार्मिक अम्ल का देखो सूत्र भी हमने दे रखा है एच सी डब्ल्यू एच होता है, ऑप्शन नंबर ए वाला बिल्कुल राइट है। इस प्रकार से हमारी पीडीएफ आपको प्रोवाइड होगी जो आप देख रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस प्रकार से आंसर सारे लिखे हुए हैं और इस क्वेश्चन को देखेंगे, ओलिफिल यौगिक कौन से होते हैं। ओलिफिल यौगिक की बात की गई है, बे यौगिक जिनमें कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन होता है उसे हम ओलिफिल यौगिक कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इस प्रकार से क्वेश्चन बनेगा आपसे कि इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि जो अल्कोहल है, अल्कोहल का निजीकरण का क्रम क्या होगा। तो निजीकरण का जो क्रम होगा वो होगा देखो दो से बड़ा बीस होगा, बीस से बड़ा तीस होगा, ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कौन से यौगिक, देखो कह रहा है कौन से यौगिक ब्लोप अभिक्रिया देते हैं। तो ब्लोप अभिक्रिया जो देते हैं उनको कहते हैं हम एल्किल हैलाइड। एल्किल हैलाइड जो यौगिक होते हैं वो ब्लोप ब्लोपन अभिक्रिया देते हैं, ठीक है, ब्लोपन अभिक्रिया देते हैं, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलिथिल ओलिथीन सॉरी पॉलीथीन का बहुलक क्या, सॉरी इसको देखो पॉलीथीन का बहुलक क्या होता है। पॉलीथीन का बहुलक पूछा गया है तो पॉलीथीन का बहुलक एथिलीन होता है, याद मत रखेंगे। पॉलीथीन का जो बहुलक होता है वो क्या होता है बेटा, एथिलीन होता है, इस बात को याद रखेंगे। बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि पॉलीथीन का बहुलक कौन सा होता है, ठीक है। हाँ, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया बिल्कुल राइट है, इसमें ऑप्शन नहीं है, बिल्कुल इसमें आंसर सीधे दे रखे हैं। उसके बाद में है देखो बोयर अभिकर्मक क्या है। बोयर अभिकर्मक की बात की गई एक परसेंट बेसिक हो सकते हैं, ठीक है, के एम एन ओ फोर का ऑप्शन होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेस्ट्रॉन का सूत्र क्या होता है। बेस्ट्रॉन जिसे कहते हैं, इसका जो सूत्र होता है, फार्मूला होता है, वो होता है बेटा C H C L two single bond C H C L two, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राकृतिक गैस किसे कहते हैं। प्राकृतिक जो गैस होती है उसे मीथेन को प्राकृतिक गैस कहते हैं, सी एच फोर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो एसिटिलीन में कितने बॉन्ड होते हैं। एसिटिलीन में तीन बॉन्ड होते हैं, याद रखिए एसिटिलीन में तीन बॉन्ड होते हैं। छठे यूनिट में देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। छठे यूनिट में देखो बेटा, छठे यूनिट में देखेंगे कौन कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब यहां देखो बोला गया है प्रकाशीय समयबद्धता प्रदर्शित करता है। प्रकाशीय जो समयबद्धता है वो कौन प्रदर्शित करता है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, इस क्वेश्चन का आंसर देंगे सभी लोग, क्या रहेगा। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहेगा। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। देखो सारे आंसर यहां देखो पुट कर रखे हैं, ठीक है। ब्यूटेनॉल टू हो जाएगा बेटा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना।
समझ रहे हैं ना, ऑप्शन नंबर क्या है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना, समझ रहे हैं मेरी बात को, ठीक, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। ये क्वेश्चन देखो, दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन देखेंगे सभी लोग। ऐसा करते हैं बेटा, इसको यहीं खत्म करते हैं और छठी, सातवीं और आठवीं एक साथ करा देंगे, ठीक है। इसमें ऑप्शन, सारे ऑप्शन टिक लगे हुए हैं, इसको हटाते हैं उसके बाद कराएंगे, ठीक है बेटा। तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। टेलीग्राम पे जाइए, टेलीग्राम पे जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। Thank you for watching this video, bye bye.